Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. अभी कुछ दिन पहले ही हमने आपसे सावनी, जिसको Lagerstroemia या Pride Of India भी कहते हैं, फ्लावरिंग प्लांट की कटिंग ग्रो करना बताया था। बहुत जल्दी रिजल्ट मिल गया था, कोई स्पेशल सॉइल तैयार नहीं की थी। तो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ज़रूर चेक कीजिए। तो वो इलायची के गमले में हमने लगा दिया था, क्योंकि तभी हमने इलायची का गमला रिपोर्ट किया था और रूट्स इतनी ज़्यादा इलायची की फैली नहीं थी, थोड़ी जगह थी, तो वो कटिंग्स हमने उसी में ही ग्रो कर दी थी। लेकिन अब जो इलायची है, ये बड़ी काली वाली इलायची है, तो उसमें न्यू शूट्स आने लगी हैं और अब धीरे धीरे जड़ फैलने लगी हैं। तो कटिंग्स जो हैं वो मर सकती हैं, क्योंकि इलायची का पौधा अपनी रूट्स फैलाएगा। हमारी एक व्यूअर ने पूछा था जब हम दूसरे पॉट्स के साथ ही में कटिंग्स लगा देते हैं तो उसमें वो थोड़े टाइम तो चलती हैं और वो फिर सूख जाती हैं। तो ऐसा इसलिए होता है, अगर उस पॉट में पहले ही बहुत जड़ें फैली हुई हैं दूसरे प्लांट की, तो जो आपने कटिंग्स ग्रो की हैं वो चल तो जाएंगी, लेकिन एक टाइम पर जाकर उनकी रूट्स को फैलने के लिए जगह नहीं मिलेगी और वो बेकार हो सकती हैं। तो अभी इसमें अगर ऐसा हो गया, दूसरे प्लांट्स की यानी इलायची की रूट्स फैल गई तो ये कटिंग्स मर सकती हैं। तो इनको चारों तरफ से केक के पीस की तरह कट किया मिट्टी के साथ और ऐसा का ऐसा हमने बाहर निकाल लिया। हमने आपको पहले भी बताया है, जब भी कोई प्लांट ट्रांसप्लांट करते हैं या तो ट्रांसप्लांट करने के बाद प्लांट्स मर जाते हैं, वो इसीलिए क्योंकि रूट्स के साथ आप मिट्टी ज़्यादा नहीं लेते हैं। तो इस तरह से देखिए, रूट्स के साथ मिट्टी लेंगे तो कभी आपका प्लांट बेकार नहीं होगा, नहीं मुरझाएगा। अब ये मिट्टी हमने इसलिए भी हटा दी जिससे आपको भी दिखाई दे कि देखिए कटिंग में रूट्स बन चुकी हैं, नहीं तो हम इसकी मिट्टी नहीं हटाते, इसको ऐसा का ऐसा केक के पीस की तरह निकालते और जो दूसरा पॉट हमें लेना है उस पॉट में हम ऐसा का ऐसा रख देते, कोई प्लांट डिस्टर्ब नहीं होगा अगर उनकी रूट्स डिस्टर्ब नहीं हुई हैं। कुछ सेंसिटिव प्लांट्स होते हैं, उनकी ज़्यादा ही केयर करनी होती है, लेकिन कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो इतने ज़्यादा सेंसिटिव नहीं होते हैं, ख़ासतौर से कटिंग्स वाले प्लांट्स, तो उनको आप इस तरह से शिफ्ट कर सकते हैं। तो देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है और रूट्स भी बन चुकी हैं, जबकि अभी इतने दिन हुए भी नहीं हैं, कुछ ही दिन पहले तो वीडियो शेयर किया है, आप ज़रूर चेक कीजिएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो अब इनको हम नए पॉट में शिफ्ट कर देते हैं। सॉइल स्पेशल हमने कोई नहीं बनाई है, ये एक पॉट रखा हुआ था और इसमें पानी दिया था, तो ये गीली मिट्टी थी, खाली पॉट था वैसे तो, लेकिन दूसरे प्लांट के साथ जब पानी देते हैं तो जो खाली पॉट्स भी होते हैं उसमें भी पानी लग जाता है कभी-कभी। तो इसमें मिट्टी गीली है तो इसी में ही हम इसको लगा देते हैं। और ट्रांसप्लांट के बाद, रिपॉट के बाद आप दो तीन दिन प्लांट्स को धूप में ना रखें, उनको शेड में रखें, छाया में रखें, तो प्लांट सेट हो जाते हैं जल्दी से। तो अब ये ठीक हो गया है और बीच-बीच में मिट्टी की गुड़ाई करते रहें जिससे जो ज़्यादा नमी है वो टाइम टू टाइम ख़त्म होती रहे। अब हमें इसमें दो तीन दिन पानी देने की ज़रूरत नहीं होगी, इसीलिए पानी का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। मिट्टी को देखकर ही आप पानी दें, अगर ज़्यादा नमी है तो पानी बिल्कुल ना दें, क्योंकि मिट्टी में ज़्यादा नमी के कारण ही कोई भी सीड जर्मिनेट नहीं होता है, कोई भी कटिंग ग्रो नहीं होती है, या जो दूसरे प्लांट्स हैं या जो छोटे सीडलिंग्स होते हैं, छोटे प्लांट्स होते हैं जो आपने बीज से तैयार किए हैं, उनके मरने का कारण यही होता है कि मिट्टी में ज़्यादा नमी हो जाती है।
इसी तरह हम एक दो कटिंग और इसकी बाहर निकाल लेंगे। कुछ में ग्रोथ हो गई है, कुछ में अभी ग्रोथ नहीं हुई है, लेकिन वो टहनियाँ यानी जो कटिंग्स हमने ग्रो की थी वो अभी हरी हैं, तो देखते हैं ग्रोथ हो जाती है तो ठीक है, वरना दो तीन प्लांट्स तो मिल ही जाएंगे। इस तरह से हम अपनी दोनों तीनों कटिंग्स जिसमें ग्रोथ हो चुकी है वो निकाल लेंगे। ऐसा हम बिल्कुल नहीं करते, लेकिन फिर हमें लगा कि अब सीज़न जा रहा है, सर्दियों की शुरुआत होने ही वाली है। जैसे ही सर्दियों की शुरुआत होती है, बारिश का मौसम ख़त्म होने को होता है, तो प्लांट्स का डोरमेंट सीज़न हो जाता है, फिर प्लांट्स ग्रोथ नहीं करते हैं। तो इससे पहले ही हमने सीज़न ऑफ हो, हमने इसको इस तरह से इन छोटे छोटे पॉट्स में कर दिया है। अब इनको हम ज़मीन में भी लगा सकते हैं, पॉट में शिफ्ट कर सकते हैं बाद में, वो तो आगे की बात है। अगर आप गार्डनिंग में न्यू हैं यानी बिगनर हैं, आपने शुरुआत ही करी है और आपसे प्लांट्स मर जाते हैं, तो अगर आपने कोई कटिंग्स ग्रो करी हैं तो उन्हें भी ग्रो होने दें और बिल्कुल डिस्टर्ब ना करें। ये तो हमने इनकी रूट्स भी दिखानी थी तो इसलिए आपसे वीडियो शेयर कर दिया। Thank you.